देखो चाँद आया, चाँद नज़र आया और ईद का मौका आया। सबसे पहले आप सभी को हमारी तरफ से ईद की बहुत बहुत शुभकामनाएँ, ईद मुबारक हो। और दोस्तों ऐसे में जो हमारे सेलिब्रिटीज़ होते हैं ना, ये भी ईद मुबारक करने से पीछे नहीं रहते हैं। सबसे पहले बात Desi pataka पर है, इसे Sidharth shukla की ही कर लेते हैं। Sidharth shukla ने अपने फैंस को ईद मुबारक कहा है। ये देखिए, ये Sidharth shukla ने ईद मुबारक कहा है और कहा है, Eid Mubarak everyone, let's all pray for peace and happiness during these trying times for all. Please stay home, stay safe, hashtag Eid Mubarak. जी हाँ, लॉकडाउन है, हर कोई घर के अंदर है, ऐसे में ईद की जो रौनक है बहुत कम है, थोड़ी कम है। लेकिन कहते हैं ना कि अगर दिल पाक हो, इरादे नेक हों, तो सारी की सारी जो मुश्किलें होती हैं वो ख़त्म हो जाती हैं। उम्मीद यही करेंगे कि जो ईद का ये त्यौहार आया है ये कोविड नाइन्टीन को भी ख़त्म कर दे और हर तरफ खुशियां ही भर दे। और इसके साथ साथ मैं आपको बताऊं, दिव्यांका त्रिपाठी ने भी अपने इंस्टाग्राम पर ये पिक्चर शेयर की है, ये आप देख सकते हैं। और अपने फैंस को चांद मुबारक हो दोस्तों, सेवई शीर खुरमा is due, ये लिख रही हैं वो। इसके साथ साथ सना खान ने अपनी अम्मी के साथ अपना वीडियो शेयर करा है और आप सभी को ईद मुबारक कहा है। और इसके साथ साथ सना खान ने अपनी भी, अ, अ, ईद की जो सुंदर सा एक वीडियो है वो पोस्ट करते हुए अपने इंस्टाग्राम पर आप सभी को ईद मुबारक कहा है। मोहसिन खान, ये रिश्ता क्या कहलाता है कि कार्तिक ने भी, अ, ईद मुबारक कहा है। ये देखिए किस तरह से अपनी, अ, ईदी के साथ ये बैठे हुए हैं, अपने घर में रौनक पूरी तरह से इन्होंने लगा रखी है। बेशक लॉकडाउन हो, लेकिन त्योहार के सेलिब्रेशन में कमी नहीं आनी चाहिए। अम्मी की रसोई में कुछ ना कुछ बनते रहना चाहिए, अ, सेवइयां बनती रहनी चाहिए, पकवान बनते रहने चाहिए और घर के अंदर हंसी ठहाके लगते रहने चाहिए। और इसी को मद्देनज़र रखते हुए, इसी को देखते हुए, अ, मोनालिसा ने भी, अ, नज़र की मोनालिसा है ये, डायन बनती हैं, लेकिन असल ज़िंदगी में बहुत ही लविंग और केयरिंग इंसान है ये, और इन्होंने भी ईद मुबारक कहा है अपने सभी फैंस को। वेल दोस्तों, ईद का जो ये मौका है, आमना शरीफ ने भी आप सबको ईद मुबारक कहा है। सबने आपको विशेष की, अ, दी है और मेरी आप सभी से गुजारिश है कि आप भी ईद के मौके पर घर के अंदर रहें, ईद को मनाएं खुशियों के साथ, मिठाइयों के साथ और प्यार के साथ। हमारी तरफ से एक बार फिर से आप सभी को बहुत बहुत ईद मुबारक। Bye guys.